पाई नेटवर्क की दुनिया में आपका हार्दिक स्वागत है SR Kripto News भी आपका हार्दिक स्वागत करता है फ्रेंचस आज बात करते हैं दुनिया की सबसे बड़े करंसी सबसे बड़ा कोईन जिसका नाम है पाई नेटवर्क 50 million, 50 million pioneers जिस एक सिक्के की mining कर रहे है उसका नाम है PIE Network अभी फिलाल रिसेटले एक बड़ी अपडेल की बात करते है PIE Network में बड़े-बड़े scammers बड़े-बड़े सोधागर्ब बड़े-बड़े मगरमच ने अपने कदम रख दिये है वो आपके सिक्के को हड़पना चाते है वो आपके सिक्के के बड़े कुछ नहीं देना चाते है तो फ्रेंट्स ये जो वीडियो है ये सिर्फ और सिर्फ एक awareness के लिए वीडियो बनाया है मैंने जागरुकता के लिए वीडियो बनाया है कि यदि आपके पास πाई के सिख्के है यदि आपकी चार या पास साल की जो भी महनत है आपने पाई के सिख्के को आरण किया है तो friends उस सिख्के को कहीं आप गवा मत देना इसी के लिए ये वीडियो में बना रहा हूँ आपने देखे होंगे काफी वीडियो अपने यूटुब पे देखी होगी कि आप पाई के सिक्के हमें बेचे हम आपको confirm एक deal देंगे एक amount आपको देंगे हम आपकी पाई को 20 रुपे पाई के साब से खरीदेंगे 200 रुपे पाई के साब से खरीदेंगे कि ये मेरा WhatsApp के नंबर है, यदि आपको अपनी पाई को सेल करना है, तो आप मेरे को WhatsApp करिए, जब आप WhatsApp करते हैं, तो उनकी क्या demand रहती है, कि आप पहले मुझे अपने सिक्के ट्रांसफर करें, उसके बाद मैं आपको अपना payment ट्रांसफर करूँगा, वो आपके पाई को लेते है, 30 रुबे, 40 रुबे के आसपास, एक सिक्के को आपके लेते है वो, यदि आप अपनी पाई ट्रांसफर कर देंगे, तो फ्रेंट्स मैं कंफरम कहता हूँ, आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, आपको मिलेगा गया, कपिल शर्मा का आपने शो देखा होगा, बाबा जी का ठुलू, तो ये फ्रेंट्स से सच्चा ही है, 100 परसेंट ट्रू है ये, कि यदि आपने अपने सिक्के ट्रांसफर कर दिये किसी बंदे को, और यदि पेमेंट की बाद हो गई, तो आपको पेमेंट नहीं मिलेगा, तो मैं आपसे हंबल रिक्वेस्ट करता हूँ, जो आपकी मेहनत है, 3-4 साल की जो भी आपकी मेहनत है, जो आपके सिक्के आपने सजा के रख रखे है, उस सिक्के को किसी भी मगरमच के हाथों में, किसी भी सोधागर के हाथों में आप ना दे, तो यह बहुत बड़ी बात है, आने वाले रियल टाइम पे देखा जाएगा, जिस दिन अपना पाई नेटवर्क किसी बड़े एक्षेंज पे लिस्ट होगा, बजी रेक्स पे होता है, बिटमार्ज पे होता है, या फिर बिनाइन्स पे होता है, जिस भी एक्षेंज पे लिस्ट होगा पाई नेटवर्क, उस दिन हमारे पास पूरी सब्संतरता है, हम 100% पूरी तरीके से सब्संतर है, अपने PIE के सिक्के को बेचने के लिए और जो amount है वो amount भी अपने को पता लग जाएगा कि किस amount पर आप अपने PIE के सिक्के को sale कर सकते हैं यदि आज के time पर यदि फिर भी आपको जरूरत है यदि आप चाहते हैं यदि आपको लगता है कि PIE की कोई value नहीं है कोई एक PIE के मुझे 20-30 रुपए यदि मुझे दे रहा है तो मैं अपने PIE के सिक्के को sale कर दूँ यदि आप यह करना भी चाहते हैं तो friends मैं आपसे एक ही बात बोलता हूँ कि first payment then PIE पहले आपको अपना payment लेना है उसके बाद अपने सिक्के को transfer करना है जैसे suppose करो आपको कोई बोलता है कि आप मुझे अपनी PIE send कर दीजिए और मैं उसके वियाफ मैं आपको payment send कर देता हूँ तो आप उस बंदे को एक ही बात बोले कि पहले आप मेरे को payment send करिए और उसके बाद मैं अपने सिक्के मैं आपको बेजूँगा तो वो बंदा आपको एक ही बात बोलेगा कि यदि मैंने आपको payment वेज दिया और आपने मुझे सिक्के नहीं वेजे तो friends आप जवाब देना दोस्त यदि मैंने आपको PIE Network के सिक्के वेज दिये और आपने मुझे payment नहीं वेजा तो friends उसका एक जो बीच का जो solution है बीच का जो result है वो यह आता है कि उस बंदे को बोलिए कि आपन दोनों मिल लेते हैं एक meeting conductor लेते हैं आपन दोनों मिलते हैं बैठता है कोफी पीता है आप मुझे payment करना और मैं अपने सिक्के आपको transfer करूँगा कोई भी दिक्र नहीं है सबोज करो जैसे वो बंदा रहता है दिल्ली में और आप रहते हो जैपुर में तो एक जो बीच की जो जगह है ऐसे suitable जो जगह है जैसे आपने अपना जो point है वो decide कर लिया है गुडगाओं कि आपन दोनों गुडगाओं मिलेंगे 10 मिनिट का काम रहेगा आप मुझे अपने payment करना और मैं आपको अपने सिक्के ट्रांसफर कर दूँगा जो value की जो बात है वो आपकी बाते पहले ही हो जाएंगी कि अगला बंदा किस rate के इसाब से आपके सिक्के को ले रहा है तो overall मेरे कहने का मतलब यह है कि बिना किसी बंदे से मिले आप अपने सिक्के को ना बेचे पाई network के एक-एक सिक्के की वहाँ जबरदस्त value होने वाली है जब पाई का open minute आएगा आपने देखा था पिछली साल 30 December 2022 को एक fake coin launch हुआ था उस fake coin ने भी अपने अच्छी खासी value network पे दर्शाई है exchange पे दर्शाई है और यह तो अपना original पाई है यार यह तो अपना original पाई है जिस पाई की आप और मैं mining कर रहे है तो friends आप से request है include me यदि मैं भी आपको बोलता हूँ कि आप मुझे pie send कर दो मैं आपको payment send कर दूँगा तो आपका जवाब होना चाहिए कि first payment then pie मेरे कहने का मतलब है कि आपको किसी पे भी विश्वास नहीं करना है किसी पे भी trust नहीं करना है क्योंकि pie network के सिकों को लेकर आजकल लोग बहुत बड़ा scam करने लग गए है यदि आप video के comment section में जाके देखेंगे किसी भी video के pie network के तो आपको वहाँ पे इस तरीके के message मिल जाएंगे कि मैं आपको pie 7 ended में ले लूँगा मैं आपकी pie 50 रुपे में ले लूँगा मतलब हो एक को decided value नहीं बन पा रही है कि pie की value है क्या बट फिर भी यदि आपको भी यदि पैसे की जरूरत है और अपने pie के coin को आप sale करना चाहते है तो first payment then pie एक ही rule अपनाना है अपनों को यदि वो बंदा agree होता है तो ठीक है यदि वो agree नहीं होता है तो आपको face to face meeting conduct करनी है face to face बैठना है और उसके बाद अपनी pie देना है और पैसा लेना है बस एक ही काम करना है तो friends last में मैं आपको एक ही बात कहना चाहता हूँ यह जो बड़े-बड़े मगरमच है बड़े-बड़े सुधागर है यह जो बड़े-बड़े scammer market में जो बैठ है जो आपके pie के सिक्के को हडपना चाहते है तो आप इनसे अपनी दूरी बना के रखे यदि आपकी KYC नहीं हुई है तो KYC के slot flag धना-धर तरीके से मिल रहे है लोग आराम से अपनी KYC को complete कर रहे है चार से पाँच दिन में KYC का review complete हो जाता है और आपकी KYC complete हो जाती है रहती है बाद migrate to mannet को लेकर यदि migrate to mannet को लेकर आपका कोई issue create हो रहा है पिछले 6 मेंने से, पिछले 8 मेंने से, 10 मेंने से तो आपको tension लेने की ज़रूद नहीं है यह completely pine network की तरफ से आपके जो सिक्के है आपके जो कोईन है वो आराम से mannet पे transfer हो जाएंगे friends thank you, thank you so much वीडियो पर बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद यदि first time आप मेरी आवाज को सुम रहे है तो please subscribe to this channel, thank you, thank you so much